Hello friends, this is Jyoti Verma. आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ आपके सेकंड सेमेस्टर का सबसे पहला वीडियो और पहले वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Learning and Teaching सब्जेक्ट के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आपको फाइव सब्जेक्ट्स और टू प्रैक्टिकल्स इस सेमेस्टर में पढ़ने हैं और इसमें सबसे पहला सब्जेक्ट है जो हमारा very important subject learning and teaching और इसका यूनिट फर्स्ट आज हम स्टार्ट करेंगे बीएड का सेकेंड सेमेस्टर। और जो हमारा Learning and Teaching सब्जेक्ट है यूनिट फर्स्ट में सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है वो यही है कि Learning और Teaching जो बेसिकली है वो क्या है। तो इसमें शिक्षण और अधिगम क्या है, Learning and Teaching क्या है, इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम इसकी प्रकृति को पढ़ेंगे, महत्व को पढ़ेंगे और संबंध को पढ़ेंगे आपस में कि Learning और Teaching किस तरीके से आपस में संबंधित है, किस तरीके से रिलेशन है इन दोनों में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे शिक्षण से। शिक्षण के सारे पॉइंट्स हम करेंगे सबसे पहले, उसके बाद हम Learning के सारे पॉइंट्स करेंगे, यानी कि पहले teaching और उसके बाद Learning. सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे शिक्षण, यानी कि teaching क्या है, teaching का जो अर्थ है वो क्या है। शिक्षण का अनुभव शिक्षार्थी या शिष्य को प्रेरणा देकर, मतलब जो शिक्षण होता है वो किसी भी शिष्य को प्रेरणा देने के लिए होता है या फिर कुछ सिखाने के लिए होता है। शिक्षण का अनुभव शिक्षार्थी शिष्य को प्रेरणा देकर निर्देशन देना, मतलब कुछ भी इंस्ट्रक्शन देना, उनको मोटिवेट करना, मार्गदर्शन करना, मतलब उनको गाइड करना। और शिक्षण के अधिगम परिणामों, मतलब जो शिक्षण के अधिगम परिणाम होते हैं, मतलब जो भी रिजल्ट आता है कि उन्होंने क्या सीखा उससे किया जाता है। ये एक प्रक्रिया है, ये एक ऐसी प्रोसेस है जो शिष्य को अपने आप सीखने के लिए सक्षम बनाती है, ताकि जो शिष्य है वो अपने आप कुछ सीख सके एक शिक्षण के द्वारा, teaching के द्वारा। नेक्स्ट हम देखेंगे इसकी परिभाषाएं, शिक्षण की परिभाषाएं यानी कि डेफिनेशंस ऑफ teaching. दो जो हमारी डेफिनेशंस है वो दो पढ़ेंगे हम इसके अंदर। एक है थॉमस एफ ग्रीन के अनुसार, मतलब जो थॉमस एफ ग्रीन थे इनके अनुसार क्या है शिक्षण। शिक्षण जो है वो अध्यापक का एक कार्य है, मतलब teaching करना एक टीचर का कार्य है। जब तक वो teaching नहीं करेगा तब तक शिक्षा जो शिक्षार्थी हैं वो डायरेक्ट रूप से मतलब स्कूल के अंदर या विद्यालय के अंदर कुछ भी सीख नहीं पाएंगे, वो शिक्षण से ही कुछ सीखते हैं। शिक्षण अध्यापक का एक कार्य है जो बच्चे के विकास के लिए किया जाता है, मतलब बच्चों का ऑल ओवर डेवलपमेंट जो होता है वो शिक्षण के द्वारा ही विद्यालय में किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे ब्राउन के अनुसार। ब्राउन एक राइटर है, इनके अनुसार इन इन्होंने अपनी क्या परिभाषा दी, शिक्षण को कई तरफा गतिविधि के रूप में माना जा सकता है। मतलब ये कई तरफा होती है, एक तरफा नहीं, ये कई तरफा होती है, ऑल राउंड होती है और इसकी कई तरीके की गतिविधियां होती हैं, इसके रूप में माना जा सकता है, जिसमें सवाल, जानकारी देना, सुनना और दूसरी ऐसी गतिविधियां शामिल होती हैं। तो ये दो डेफिनेशन से आपको कम से कम एक क्वेश्चन के अंदर दो डेफिनेशंस याद करके चलनी है ताकि आपको एग्जाम में लिखने में प्रॉब्लम ना हो, और कम से कम आप दो डेफिनेशंस को ऐड करेंगे तो आपके नंबरों पे इफेक्ट पड़ेगा।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर शिक्षण की प्रकृति यानी कि Nature ऑफ Teaching. जो teaching है उसका Nature क्या है, तो Nature के अंदर हम कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहला पॉइंट है जटिल सामाजिक प्रक्रिया, यानी कि ये एक तरीके से सामाजिक प्रक्रिया है, सोशल प्रोसेस है, और किस तरीके की, कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स सोशल प्रोसेस। तो इसका डिस्क्रिप्शन क्या लिखेंगे हम, शिक्षण एक जटिल प्रक्रिया है जो शिक्षण कारकों को बहुत प्रभावित करती है। शिक्षण मानव कारक के साथ जो गतिशील है, मतलब ये गति चलती रहती है, गतिशील है, ये प्रोसेस चलती रहती है, स्थित नहीं है, जुड़ा हुआ है। आगे हम देखेंगे नेक्स्ट इसके अंदर विज्ञान व कला दोनों है, मतलब जो teaching है वो आर्ट भी है और एज वेल एज साइंस भी है, तो both arts as well as science. शिक्षण विज्ञान और कला दोनों है, यानी यह व्यायाम की प्रतिभा और रचनात्मकता के अलावा कुछ मौजूदा और स्थापित नियम के अभ्यासों को शामिल करती है। मतलब जो कुछ ऐसे नियम होते हैं जो स्थापित हैं, उन नियमों को, अभ्यासों को शामिल करती है इसके अंदर। आगे है थर्ड इसके अंदर हमारा व्यावसायिक गतिविधि यानी कि प्रोफेशनल एक्टिविटी। ये एक प्रोफेशनल एक्टिविटी क्यों है, क्योंकि teaching हम डायरेक्ट मेथड से डायरेक्टली हम कैसे करते हैं, स्कूल के अंदर, विद्यालय के अंदर करते हैं, तो ये एक तरीके से प्रोफेशनल है। तो इसके अंदर शिक्षण एक पेशेवर गतिविधि है जो कुछ नैतिक नियम, मतलब इसके कुछ मोरल्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं और कुछ व्यवहार होते हैं, उसकी जांच करने को शामिल करती है। शिक्षण में व्यावसायिकता अध्यापकों और छात्रों दोनों को शामिल करती है। मतलब जो प्रोफेशन है, ये एक्टिविटी है, इसके अंदर अध्यापक और छात्र दोनों शामिल होते हैं, क्योंकि अध्यापक पढ़ाता है और स्टूडेंट्स जो हैं, छात्र जो हैं वो पढ़ते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे फोर्थ पॉइंट इसके अंदर एक व्यवस्थित प्रणाली, क्योंकि ये क्या है, एक एन ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम, ये एक सिस्टमैटिक होता है, बिना सिस्टम के हम कोई भी काम नहीं कर सकते, तो teaching भी सिस्टमैटिक होती है। शिक्षण एक व्यवस्थित प्रणाली है, मतलब ये एक व्यवस्था है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। शिक्षण एक व्यवस्थित प्रणाली है जो सामग्री और शिष्यों के व्यवहार में व्यवहार से जुड़ी है। शिक्षण मौजूदा और सामाजिक ढांचे को संदर्भित करता है, मतलब जो समाज का ढांचा है उसको संदर्भित करता है। फिफ्थ पॉइंट है हमारा इसके अंदर संप्रेषण कौशल का प्रभुत्व, यानी कि डोमिनेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल। इसमें क्या है, शिक्षण की सफलता अध्यापक के संप्रेषण कौशल पर निर्भर करती है। मतलब टीचर को जितना ज़्यादा अच्छी तरीके से बोलना आता है, बातचीत करना आता है, संप्रेषण कौशल मतलब उसको जो उसकी जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत अच्छी है और ये उस पर ही निर्भर करता है। छात्र अध्यापक के लिए उचित संप्रेषण कौशल को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है।
सेवन्थ पॉइंट हम देखेंगे इसके अंदर विभिन्न प्रपत्र व शैलियाँ, यानी कि डिफरेंट फॉर्म्स एंड स्टाइल्स। तो इसके अंदर क्या होता है, बहुत तरीके की फॉर्म्स होती हैं और स्टाइल्स होती हैं। शिक्षण के विभिन्न प्रपत्र और शैलियाँ जैसे औपचारिक और अनौपचारिक, दिशात्मक और अनुदेशात्मक, प्रशिक्षण, भावना, वर्णनात्मक और उपचारात्मक मौजूद है। तो ये कुछ इसमें फॉर्म्स और सिस्टम्स हैं, इसके स्टाइल्स हैं इसके। नेक्स्ट हम देखेंगे एट्थ हमारा पॉइंट इसके अंदर, जिसके अंदर है विशिष्ट कौशल यानी कि स्पेशलाइज्ड स्किल। तो इसके अंदर क्या है, शिक्षण ने केवल सामग्री का वितरण करना बल्कि ब्लैक बोर्ड पर लिखना, मतलब इसके अंदर जो सामग्रियां होती हैं उसका वितरण करना ही नहीं, ब्लैक बोर्ड पर लिखना, छात्रों को नोट्स बोलकर लिखवाना भी है। मतलब वो ब्लैक बोर्ड पर भी लिख सकते हैं और छात्रों को नोट्स भी लिखवा सकते हैं बोलकर। यह एक घटक कौशल का समूह है जिसका उद्देश्य विशिष्ट समूह में अनुदेशनात्मक उद्देश्य को प्राप्त करना है। मतलब ये अनुदेशनात्मक उद्देश्य क्या होता है कि आप अनुदेश देकर, इंस्ट्रक्शन देकर किसी उद्देश्य को प्राप्त कर रहे हो। नेक्स्ट देखेंगे हम इसके अंदर शिक्षण की भूमिका और महत्व यानी कि role and relevance of teaching. तो रोल और Relevance क्या है teaching का, इसको हम देखेंगे इसके अंदर। शिष्य के व्यवहार में परिवर्तन यानी कि मॉडिफिकेशन ऑफ पीपल्स बिहेवियर, मतलब किस तरीके से जो शिष्य है, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके व्यवहार में परिवर्तन लाया जाए, उसको और ज़्यादा मॉडिफाई किया जाए। शिक्षण का मुख्य उद्देश्य मतलब teaching का मुख्य उद्देश्य क्या है, मेन मोटिव क्या है उसको, यानी कि शिष्य को शिक्षण देना, एक कार्य को करने की प्रक्रिया बताना और एक स्थिति और संदीपन को संभालना और व्यवहार में महत्वपूर्ण परिवर्तन लाना। यह शिष्य के आदर्शों और विश्वासों का गठन करना शामिल करता है। मतलब ये सारी चीज़ें होती हैं, इनमें परिवर्तन लाना होता है शिष्य की हैबिट्स में, उसको और ज़्यादा मॉडिफाई करना होता है। ये कौशल छात्र का समूह ज्ञान और उचित नींव को बनाने में सहायक होगा। सेकंड पॉइंट है हमारा इसके अंदर कौशलों का विकास यानी कि डेवलपमेंट ऑफ स्किल। जितनी भी स्किल्स होती हैं स्टूडेंट्स की उसको और ज़्यादा डेवलप करना। शिक्षण विचार और छात्रों में विभिन्न कौशलों का विकास करने के लिए एक उच्च विशिष्टकृत कार्य प्रदर्शन का गठन करना शामिल करता है। इन कौशलों का विकास संकल्पना के बारे में वांछित ज्ञान प्रबंधन एवं विभिन्न प्रक्रियाओं को संचालित करने के लिए किया जा सकता है। थर्ड पॉइंट हम देखेंगे इसके अंदर व्यवहार का मूल्यांकन यानी कि इवेल्युएशन ऑफ बिहेवियर, यानी कि जो स्टूडेंट्स का बिहेवियर होता है उसको और ज़्यादा इवेल्युएट करना। शिक्षण प्रत्यक्ष शिक्षित और जटिल व्यवहार के मूल्यांकन को शामिल करता है। मूल्यांकन ज्ञान के विकास के बारे में और व्यक्ति के किसी वस्तु प्रणाली और प्रक्रिया, मतलब इन सब चीज़ों में क्या करता है और ज़्यादा मूल्यांकन करके उस चीज़ को और ज़्यादा मॉडिफाई करता है।
फोर्थ हम देखेंगे इसके अंदर अधिगम प्रक्रिया को सुगम बनाना, यानी कि फैसिलिटेट the learning process. जो Learning प्रोसेस होती है उसको और ज़्यादा फैसिलिटेट बनाना, मतलब और ज़्यादा सुगम बनाना, ताकि स्टूडेंट्स उसका यूज़ कर सकें। शिक्षण का उद्देश्य अधिगम प्रक्रिया की कार्यक्रमबद्ध सामग्री को कंप्यूटर शिक्षण मशीन, टेलीविज़न, रेडियो और अधिगम के द्वारा अधिगम के दूसरे माध्यम द्वारा सुगम बनाना। मतलब जो अधिगम प्रोसेस होता है, जो Learning प्रोसेस होता है, उसको और ज़्यादा टेक्नोलॉजी के द्वारा और ज़्यादा सुगम बनाना और ज़्यादा फैसिलिटेट करना। फिफ्थ पॉइंट है हमारा इसके अंदर महत्वपूर्ण सोच का विकास करना, मतलब डेवलपमेंट ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग। जो क्रिटिकल थिंकिंग होती है उसका और ज़्यादा विकास करना और ज़्यादा डेवलप करना स्टूडेंट्स के अंदर। शिक्षण शिष्य को, जो शिक्षण होता है, teaching होती है, वो शिष्य को सोच आ, सोचने और कार्य जो कारण होता है, सोचने और कारण के लिए प्रोत्साहित करता है। मतलब किस कारण से सोचा जाए, क्या उसके लिए रीज़न हो सकता है। ये अधिगम अनुभव और स्थितियों और प्रयोग महत्वपूर्ण सोच, जो मतलब कि जो प्रयोग होते हैं या फिर कोई महत्वपूर्ण सोच है जो अधिगम के सिद्धांतों पर निर्भर करती है, यानी कि Learning के प्रिंसिपल्स पर निर्भर करती है, समझ को सुनिश्चित करती है, प्रदान करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर अधिगम की परिभाषाएं, यानी कि डेफिनेशंस ऑफ Learning. अब अब तक हमने शिक्षण के बारे में देखा, teaching के बारे में देखा, और अब हम स्टार्ट करेंगे Learning के बारे में। डेफिनेशन ऑफ Learning यानी कि अधिगम की परिभाषाएं। तो फर्स्ट है हमारी जो परिभाषा वो है गार्डनर मर्फी के अनुसार। जो गार्डनर मर्फी थे उनके अनुसार क्या परिभाषा थी उनकी? परिभाषित शब्द अधिगम व्यवहार के प्रयोग, परिवर्तन और पर्यावरण आवश्यकताओं के समागम को सम, सम्मिलित करता है। सेकंड है इसके अंदर हेनरी पी स्मिथ के अनुसार। हेनरी पी स्मिथ के अनुसार क्या है इनकी परिभाषा? अधिगम नए व्यवहार को बढ़ावा देना, मतलब अधिगम से क्या होता है, नए व्यवहार को बढ़ावा मिलता है अथवा पुराने व्यवहार का कमजोर पड़ने को, जो पुराने व्यवहार है उसको कमजोर पड़ने को ये अनुभव के परिणाम में अर्जित करता है। नेक्स्ट है हमारा इसके अंदर अधिगम की प्रकृति, यानी कि जो Nature है वो क्या है अधिगम की, Nature ऑफ Learning. तो इसके अंदर पहला हमारा है Nature जो है सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल। जो Learning होती है वो यूनिवर्सल होती है, सार्वभौमिक होती है। प्रत्येक जीवित प्राणी, जो भी जीवित प्राणी है, लगातार अधिगम में सम्मिलित होता है, क्योंकि वो हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है, कोई ना कोई नई चीज़ें सीखता रहता है। जब तक वो देखता है, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करता है, तो वो सीखना हुआ। मनुष्य प्रतिक्रिया, मनुष्य की जो प्रतिक्रिया है बहुत जटिल होती है और संभावित मनुष्य प्रतिक्रिया के बारे में ज्ञान को, ज्ञान का जो अर्जन है, ज्ञान का अर्जित करना बहुत मुश्किल है। अधिगम में हम हर जगह हर समय विभिन्न प्राणियों से विभिन्न अवस्थाओं में अनुभव और ज्ञान की प्राप्ति करते हैं और ज्ञान का निर्माण होता है।
नेक्स्ट है हमारा सेकंड जो है प्रयोगात्मक यानी कि एक्सपेरिमेंटल। एक्सपेरिमेंट द्वारा किस तरीके से ज्ञान प्राप्त होता है ये देखेंगे। अधिगम किसी भी प्रकार के अनुभव पर आधारित होता है, मतलब किसी भी प्रकार का अनुभव है अधिगम उसी पर आधारित होता है। हम विभिन्न अवस्थाओं में और विभिन्न परिस्थितियों में अनुभव का विकास करते हैं, मतलब अनुभव जो है उसका और ज़्यादा विकास होता है, हमारे एक्सपीरियंस का और ज़्यादा विकास होता है। यह अनुभव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट या फिर डायरेक्ट दोनों रूपों से होता है, मतलब जो इनडायरेक्ट है या फिर डायरेक्ट है दोनों तरीके से ही प्रयोगात्मक जो एक्सपेरिमेंटल है या फिर अधिगम है वो दोनों तरीके से ही हो सकता है। थर्ड हम देखेंगे इसके अंदर सभी पक्षों में अधिगम यानी कि ऑल साइड Learning, कि हर तरफ से हर आ, मतलब हर साइड से Learning होती है, सभी पक्षों में Learning होती है। अधिगम सभी पक्षों में जगह लेता है, मतलब किसी भी तरीके से अगर आप कुछ सीख रहे हैं तो वो ऑल साइड Learning में आता है। अधिगम सभी पक्षों में जगह लेता है। हम अपने मित्रों, माता-पिता, पड़ोसियों, अध्यापकों, पर्यावरण, प्रकृति के माध्यम आदि से सीखते हैं। मतलब ये सारे माध्यम हैं जिससे हम सीखते हैं। ये सीखने के सोर्सेज होते हैं कि यहाँ से हमें कुछ सीखने को मिला। फोर्थ हम देखेंगे इसके अंदर लगातार, मतलब जो Learning होती है वो कंटिन्यूअस Learning होती है, हमेशा हम कुछ ना कुछ सीखते हैं। अधिगम सभी पक्षों में जगह लेता है। हम अपने मित्रों, माता-पिता आदि से सीखते हैं। अधिगम भ्रूण से कब्र तक, मतलब जब हम जन्म लेते हैं और उसके बाद जब हमारी मृत्यु होती है, डेथ होती है, तब तक हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। जन्म से मृत्यु तक हम सीखते रहते हैं, यानी कि अधिगम भ्रूण से कब्र तक, यानी अधिगम जन्म से मृत्यु तक जगह लेता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर समायोजन यानी कि एडजस्टमेंट। जो Learning होती है, हम कुछ अगर सीख रहे हैं तो हमें उससे क्या आ, सीखने को मिलता है कि हम किसी भी जगह किसी भी तरीके से एडजस्ट कर लें, तो स्टूडेंट के अंदर एडजस्टमेंट आता है कि वो किसी भी तरीके से किसी भी जगह पर समायोजन कर ले, एडजस्टमेंट कर ले। अधिगम व्यक्ति के समायोजन और नई स्थिति को सक्षम बनाने में सहायता करता है। यह परिवर्तन, अनुकूलन करना और उनकी मूल प्रकृति के विकास को सम्मिलित करता है। सिक्स पॉइंट हम देखेंगे इसके अंदर अभ्यास, यानी कि अभ्यास भी इसका एक Nature है, किसका, Learning का। तो अभ्यास क्या है, प्रैक्टिस। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते तब तक आप कोई चीज़ ठीक से नहीं सीख सकते, और प्रैक्टिस से क्या होता है, उस चीज़ में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आती है। ड्रिल और अभ्यास अधिक अधिगम के हृदय में निहित है। सूचना के लंबे समय तक धारण करने के लिए अभ्यास एवं पुनरावृत्ति आवश्यक है। जब भी अभ्यास होता है अधिगम होता है। जब भी आप अभ्यास करेंगे, किसी चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे, तब तब अधिगम होगा। सेवेंथ पॉइंट हम देखेंगे इसमें वृद्धि का विकास यानी कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो जब वृद्धि होती है उसका किस तरीके से विकास होता है, अधिगम व्यक्ति की वृद्धि एवं शिक्षार्थी के विकास में लगातार योगदान देती है। मतलब जो शिक्षार्थी है उसके विकास में लगातार योगदान देती है। सभी चरणों पर अपने भविष्य की वृद्धि और अपने प्रयासों की दिशा में नए आदर्शों की उपलब्धि को अर्जित करता है।
नेक्स्ट हम देखेंगे अधिगम की प्रासंगिकता और संबद्धता, यानी कि Relevance ऑफ Learning. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है हमारा पूर्व ज्ञान को महत्व देना, मतलब जो पहले का ज्ञान है, प्रीवियस नॉलेज है, उसको और ज़्यादा महत्व देना। Takes previous knowledge into account. तो इसमें आगे क्या है, ज़्यादातर व्यक्ति नई सूचना और अवधारणा को मिलाकर कि वह आ, मिलाते हैं, मतलब उसको मिलाकर क्या करते हैं, वह पहले से ही क्या विश्वास रखता है, अपना प्रयोजन बनाता है। मतलब इसको जो पहले से ही किसी चीज़ में विश्वास रखता है उसका अपना खुद का प्रयोजन बनाता है उस अवधारणा को या उस सूचना को लेकर। उसके बाद क्या है, अवधारणाओं की विभिन्न श्रृंखलाएं हैं, जैसे एक छात्र विश्व के बारे में कैसा सोचता है, मतलब जो एक छात्र है, जो स्टूडेंट है, वो विश्व के बारे में क्या सोचता है, वो उसका पूर्व ज्ञान है। और उसके बाद उसी को और ज़्यादा बढ़ाना, उसको उसकी प्रीवियस नॉलेज को महत्व देकर और ज़्यादा उसको ज्ञान प्राप्त करना, ये Learning होती है और टीचर यही करता है। सेकंड है हमारा इसके अंदर प्रगति मूर्त से अमूर्त, मतलब जो प्रगति होती है, प्रोग्रेशन होता है बच्चे का, वो कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट होता है। मतलब पहले वो अपने दिमाग में उस चीज़ की इमेज नहीं बना पाता, उसके बाद वो बनाने लगता है। तो इसमें आगे क्या है, मूत्र मूर्त अधिगम वास्तविक है, मतलब जो मूर्त अधिगम है, कंक्रीट Learning है, वो क्या है, वास्तविक है और प्रत्यक्ष रूप से अपनी ज्ञानेंद्रियां, दृश्य, श्रवण, स्पर्शनीय और गति संवेदिक सुगमता है। वृद्धि और अनुभव के साथ योग्यता को अमूर्त अवधारणा के साथ समझना, प्रतीकों का कुशलता से कार्य करना, कारण, तर्क और सामान्यीकरण जगह लेता है। थर्ड हम देखेंगे इसके अंदर अभ्यास और ड्रिल, मतलब प्रैक्टिस एंड ड्रिल। तो जो प्रैक्टिस और ड्रिल होती है ये क्या है, इसके अंदर अभ्यास और ड्रिल अधिगम को और प्रभावशाली बनाता है, मतलब और ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है। शिष्य महत्वपूर्ण तरीके से सोचने के योग्य है, मतलब जो शिष्य है वो महत्वपूर्ण तरीके से सोचने के योग्य है। सूचनाओं का विश्लेषण करना, वैज्ञानिक विचारों का आदान प्रदान करना, तर्कपूर्ण तर्क वितर्क करना, सहयोगी और दूसरे वांछनीय कौशल अर्जित करना इसका काम है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर जिज्ञासा, यानी कि क्यूरियोसिटी। जो जिज्ञासा है, मतलब बच्चे जो होते हैं वो जिज्ञासु होते हैं। अधिगम सूचना और ज्ञान की स्वीकृति को शामिल करता है, मतलब जो अधिगम है वो सूचना और ज्ञान की जो स्वीकृति है उसको शामिल करता है। विद्यार्थी तथ्यों को स्वीकार करता है, मतलब जो शिक्षार्थी या विद्यार्थी है वो तथ्यों को स्वीकार करता है, बढ़ावा देता है, ईमान और अनुशासन को शामिल करता है। अधिगम शिक्षार्थी को प्रोत्साहित और सामग्री संबंध अध्ययन का सवाल उठाने और उनकी उनके जो प्रश्न होते हैं उसको सुगम बनाने में सुझाव प्रदान करता है। नेक्स्ट है हमारा इसके अंदर रचनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी क्या है इसके अंदर? Relevance में अधिगम कल्पना शक्ति को बढ़ावा देता है। मतलब जो कल्पना शक्ति होती है, आप कुछ भी सोच रहे हैं, ये आपकी कल्पना है कि आप कुछ भी कल्पना करके कर रहे हैं, तो कल्पना शक्ति को बढ़ावा देता है। कक्षा एक ऐसी जगह है, मतलब जो क्लासरूम है ये एक ऐसी जगह है जहाँ रचनात्मकता यानी कि बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं और आविष्कार अलग-अलग शैक्षिक उत्कृष्टता और गुणों के रूपों को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। मतलब वहाँ पर बच्चे क्रिएटिविटी करते हैं और उसको और ज़्यादा एनकरेज किया जाता है और ज़्यादा प्रोत्साहित किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे अब इसके अंदर शिक्षण और अधिगम में संबंध यानी कि जो रिलेशन है, relationship between teaching and learning, यानी कि teaching और Learning के अंदर क्या क्या रिलेशन है, क्या रिलेशन है। तो इसमें देखेंगे हम शिक्षण और अधिगम के संबंध को स्पष्ट करने के लिए, मतलब उसको और ज़्यादा स्पष्ट करने के लिए विभिन्न प्रयास और जारी रखने के लिए पूर्वानुमान लगाया गया है। यद्यपि शिक्षण और अधिगम के संबंध को स्थापित करने के लिए व्यवहार कुशलता का प्रयास नहीं किया जा रहा है। आगे हम देखेंगे इसमें गेज 1969 के अनुसार, मतलब ये एक राइटर हैं, उन्नीस सौ उनहत्तर गेज 1969 के अनुसार शिक्षण और अधिगम की प्रक्रिया एक दूसरे के अनुकूल अवश्य होनी चाहिए। मतलब ये एक दूसरे के अनुकूल होती है और होनी चाहिए ताकि ये सबसे अधिक प्रक्रियाओं को, प्रक्रियाओं का संयोजन कर सके। फर्स्ट है हमारा इसके अंदर शिक्षण अधिगम पर निर्भर है, मतलब जो शिक्षण है वो अधिगम पर निर्भर है, लेकिन अधिगम शिक्षण पर निर्भर नहीं है, क्योंकि अधिगम कहीं से भी स्टूडेंट कर सकता है, कुछ भी सीख सकता है। सेकंड है अधिगम शिक्षण से पहले आता है, मतलब जो सीखना है वो teaching से पहले आता है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कोई उसे टीच कर रहा हो स्टूडेंट को, लेकिन वो पहले से भी कुछ ना कुछ सीखता है। नेक्स्ट है हमारा इसके अंदर आपसी संबंध यानी कि इंटर रिलेशन क्या है teaching और Learning के बीच में। तो पहला है हमारा इसके अंदर शिक्षण और अधिगम दोनों औपचारिक या अनौपचारिक हो सकते हैं। सेकंड है इसके अंदर दोनों लक्ष्य केंद्रित है। थर्ड है हमारा इसके अंदर एक शिक्षण का परीक्षण हो सकता है, मतलब जो एक शिक्षण है उसका परीक्षण हो सकता है लेकिन अधिगम का नहीं। फोर्थ है हमारा इसके अंदर अच्छे शिक्षण को अच्छे संचार कौशल की और अच्छे अधिगम को सुनने के कौशल की आवश्यकता है। और फिफ्थ है हमारा इसके अंदर केवल अच्छे शिक्षार्थी अच्छे शिक्षक बन सकते हैं, मतलब जो अच्छे शिक्षार्थी हैं वही अच्छे शिक्षक बन सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने Learning को देखा, teaching को देखा, इन दोनों का आपस में रिलेशन क्या है, इसका Nature क्या है, इन सब चीज़ों को हमने इसके अंदर देखा और ये किस तरीके से एक दूसरे से कनेक्टेड है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you so much for watching this video.